हेलो स्टूडेंट्स, तो जैसा कि आप सभी लोगों का जो यहाँ पर EPFO आपका जो है एसएसए का एग्ज़ाम है वो चल रहा था, आपका शुरू हुआ था अठारह अगस्त से यहाँ पर। तो 22 का जो है फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम समाप्त हो चुका है 22 अगस्त में। तो जो भी क्वेश्चंस हमें मिल पाए जीके जीएस से रिलेटेड सभी का कंप्लीट एनालिसिस इस वीडियो के अंदर देने वाले हैं। बस आप लोगों को क्या करना है कि वीडियो को लास्ट तक बने रहना है, बाकी लाइक शेयर आपको ज़रूर करना है वीडियो को, ताकि सभी लोगों तक ये एनालिसिस पहुँच सके। और जिन लोगों ने चैनल ना सब्सक्राइब किया हो तो आप लोगों को चैनल भी सब्सक्राइब कर लेना है। चलिए पहला क्वेश्चन देखेंगे। पहला जो क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था कि भांड पंथेर जो है निम्नलिखित में से किस राज्य का आपका लो राज्य या केंद्र शासित प्रदेश का नृत्य है। यहाँ पर नृत्य पूछा गया था जो आपका भांड पथेर होता है वो किस राज्य या किस यूटी से संबंधित होता है। तो अगर इसकी बात कर लें तो वैसे तो ये कश्मीर की लोक कला है और सदियों से कश्मीर के लोगों का मनोरंजन करती आ रही भांड पांथेर। और बाकी केवल अगर आपका भांड पूछा जाता तो ये पंजाब का लोक नृत्य होता, लेकिन आपका भांड पाथेर यहाँ पर पूछा गया था तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो जम्मू कश्मीर हो जाएगा। नवरे त्यौहार और हिकत डांस होता है ये भी आपका जम्मू कश्मीर से होता है। बाकी कुछ और भी त्यौहार हैं जो कि यहाँ पर आपसे पूछे जा सकते हैं, जैसे कि आपका स्पुतनिक गस्टर कई बार पूछा जाता है, स्पुतनिक गस्टर, हेमिस महोत्सव, लोसार महोत्सव, ये दो से तीन हैं जो कि लद्दाख से इनका संबंध है, लेकिन कई बार जो है एग्जाम में देखने को मिलते हैं। स्पुतनिक गस्टर, हेमिस फेस्टिवल आपका और लोसार महोत्सव, ठीक है। अगर आपके कालबेलिया और कठपुतली की बात करें, घूमर हो गया, गणगौर हो गया, ये सारे लोक नृत्य हैं राजस्थान से संबंधित हैं। कई बार एग्जाम में यही सेम डिटो देखने को मिलते हैं, तो जिनका आगे है एग्जाम वो लोग देख लेंगे सेकंड शिफ्ट में। तो इस तरह से आपके क्वेश्चन देखने को मिलते हैं डांस से रिलेटेड। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन एक आपका आया हुआ था, फोल्कलैंड का युद्ध कब हुआ था। देखिए फोल्कलैंड का यहाँ पर युद्ध आपसे पूछ लिया गया था, थोड़ा न्यू क्वेश्चन लगा कुछ ये मुझे देखने पर। तो अगर फोल्कलैंड के युद्ध की बात करें तो 1982 यानी कि 1982 जो है 1982 इसका राइट आंसर हो जाएगा, जब फोल्क डांस आपका हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एक और पूछा गया था, भाषा से रिलेटेड था आपका कि जो चमन्ना और घंटा है फिल्म की भाषा क्या है। तो यहाँ पर आपकी फिल्में पूछी गई थी, यहाँ पर चमाना और घाटा की फिल्म की बात करी जाए तो ये ओडिसी से है, यानी कि उड़ीसा राज्य की है, यहाँ वहाँ पर पूछा गया था। और ओडिसी आपका एक नृत्य भी होता है जो कि भारत के आठ शास्त्रीय नृत्यों में से एक आता है और कई बार जो है एग्जाम के अंदर पूछा जाता है। और कई बार ये पूछा जाता है कि केलुचरण महापात्रा जो है सभी को पता होना चाहिए कि ओडिसी से संबंधित है। और सन 2000 में इन्हें पद्म विभूषण दिया गया, जो कि उड़ीसा से पद्म विभूषण पाने वाले पहले व्यक्ति थे। तो कभी-कभी क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाता है, तो इसको भी यहाँ पर बिल्कुल ध्यान रखेंगे, आपको मिस नहीं करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि पानू भाजी ड्रेस किस राज्य से संबंधित है। आपका यहाँ पर आपका पन्नू भाजू पूछा गया था, पन्नू भाजू ड्रेस जो है किस राज्य से संबंधित है, तो यहाँ पर आपका गोवा इसका राइट आंसर था। बाकी गोवा के और अगर त्योहारों की बात कर ली जाए कि गोवा का और कौन सा प्रमुख त्यौहार है, तो सिग्मो फेस्टिवल यहाँ पर काफ़ी मनाया जाता है, कई बार पूछ पूछ लिया जाता है और कई बार एग्जाम में देखने को भी मिलता है कि जो सिग्मो फेस्टिवल है वो भारत के किस राज्य से संबंधित है, तो गोवा उसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घरेलू परपथ में कितने वोल्ट की विद्युत सप्लाई आती है, तो अगर वोल्ट की बात करें तो 220 वोल्ट की सप्लाई आती है, जो कि प्रत्यावर्ती धारा इस्तेमाल की जाती है। देखिए यहाँ पर धारा आपसे पूछा गया 220 वोल्ट होगी, लेकिन अगर आवृत्ति आपसे पूछ ली जाए तो वो आपका 50 हर्ट्स हो जाती है। तो यहाँ पर अगर आवृत्ति आपसे यानी कि फ्रिक्वेंसी पूछी जाती है तो वो 50 जो है यानी 50 हर्ट्स आपकी होती है। नेक्स्ट आगे देखेंगे क्वेश्चन। नेक्स्ट आपका था कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है। अगर मौलिक कर्तव्य की बात करें कि कौन सा जो है मौलिक कर्तव्य नहीं है इनमें से, तो वैसे अगर बात करें तो जो अनुच्छेद आपका इक्यावन है, इसके तहत प्रत्येक नागरिक को पालन किए जाने वाले ग्यारह मौलिक कर्तव्यों की सूची दी गई, जिसमें कि अगर बात करें कि कौन कौन से आपके ग्यारह होते हैं, क्योंकि इन्हीं में से एक आपका कुछ अलग होगा जो कि नहीं था। देखिए पहला आपका होता है कि संविधान का पालन करते हुए राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रगान का सम्मान करना पड़ेगा, भारत की संप्रभुता और अखंडता की रक्षा करना पड़ेगा, और आह्वान किया जाए तो देश की रक्षा करें, ये राष्ट्रीय कर्तव्य होगा। भाईचारे की भावना, मिश्रित संस्कृति को जीवित रखना, तो ये हैं आपके यहाँ पर ग्यारह जो मौलिक कर्तव्य रखे गए। इसके साथ साथ आपके आता है प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा करना, वैज्ञानिक सोच विकसित करना, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित करना, उत्कृष्टता के लिए यानी एक्सीलेंट के लिए कोशिश करना, प्रयास करना, और सभी माता-पिता और अभिभावकों की जिम्मेदारी होती है कि छः से चौदह साल के बच्चों को स्कूल भी भेजें। तो ये आपका मौलिक कर्तव्यों में जोड़ा गया था जब आपका छियालीसवां संविधान संशोधन हुआ था दो हज़ार दो में, तो ये आपका बाद में जोड़ा जाता है। वैसे आपके दस मौलिक कर्तव्य ही जोड़े गए थे। नेक्स्ट आगे है कि भाषाई आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन था। यहाँ पर देखिए स्टेट आपसे पूछा गया था कि कौन सा स्टेट था जो भाषाई आधार पर बना हुआ पहला राज्य था। तो देखिए ये आपका बना हुआ था आंध्र प्रदेश, तो आंध्र प्रदेश बना हुआ था आपका। और बात करें तो राज्य पुनर्गठन आयोग के जो इसके अध्यक्ष थे वो अली फजल थे। एटीन फिफ्टी, नाइनटीन फिफ्टी थ्री यानी कि उन्नीस सौ तिरपन में भाषाई आधार पर पहला राज्य बनाया गया भारत के अंदर, जो कि आंध्र प्रदेश था। और दो हज़ार में आपके और राज्य कुछ बने हुए थे, जिसमें कि झारखंड था, छत्तीसगढ़ था और उत्तराखंड थे। ये नए राज्य थे जो कि सन दो हज़ार में बनाए गए। छत्तीसगढ़ जो था वह मध्य प्रदेश से अलग होता है, झारखंड था ये बिहार से अलग होता है, और उत्तराखंड की बात कर लें तो ये अलग होता है उत्तर प्रदेश से। तो ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था तो कि भाषाई आधार पर जो होता है पहला राज्य बनने वाला कौन सा था, तो नाइनटीन फिफ्टी थ्री आपका था आंध्र प्रदेश बना हुआ था।
नेक्स्ट क्वेश्चन था कि यहाँ पर आपका एक फॉकलैंड वार पूछा गया था कि बिटवीन टू कंट्री, यानी कि कौन सा था फॉकलैंड जो वार था वो किन दो देशों के बीच लड़ा गया था, तो ये अर्जेंटीना और ग्रेट ब्रिटेन के अंदर इसको लड़ा गया था आपका। और बात करें तो ये वॉर है जो आपका नाइनटीन आपका आपका एट्टी टू में ओवर कंट्रोल आपका फॉकलैंड हुआ था, फॉकलैंड जो आपका हुआ था फाइट। तो ये आपका देश पूछे गए थे कि किन देशों के बीच हुआ था, तो अर्जेंटीना और ग्रेट ब्रिटेन इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट एक आपका क्वेश्चन था कि जो एशियान है आपका, एशियान की जो स्थापना है वो किस वर्ष हुई थी। अगर एशियान की स्थापना की बात कर लें यानी ASEAN establishment in which year, तो 1967 इसका राइट आंसर था, यानी उन्नीस सौ सड़सठ में जो है एशियान की स्थापना की गई थी। एशियान की बात करें तो यहाँ पर आपका आठ अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को इसकी स्थापना जो होती है बंगाल के अंदर होती है, तो बैंक सॉरी आपका बैंकॉक के अंदर इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट आगे देखेंगे क्वेश्चन को जो पूछा गया है आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन आया हुआ था एक, what is bird flu virus. एक देखिए आपका बर्ड फ्लू से रिलेटेड वायरस आपका पूछा गया था। तो देखिए इन एवियन जो इन्फ्लुएंजा होता है, bird refers to the disease caused by infection by avian bird, यानी कि जो बर्ड से आपका इन्फेक्शन फैल के कोई आपका डिसीज होता है वो आपका बर्ड फ्लू कहलाता है। नेक्स्ट आपका था कि हु फाउंडेड द मूक नायक, यानी कि जो मूक नायक यहाँ पर एक लिखी गई थी आपकी पत्रिका टाइप की थी, वो किसके द्वारा लिखी गई थी, यानी who wrote the Mook Nayak यहाँ पर। तो मूक नायक की बात करें तो बी आर अंबेडकर यानी कि भीमराव अंबेडकर इसका राइट आंसर था, जिन्होंने मूक नायक लिखा हुआ था। और यह जो है आपका इकतीस जनवरी 1920 को 100 ईयर्स एगो आपका लिखा गया था, न्यूज़पेपर था जो कि फाउंडेड हुआ था आपका बाई बी आर अंबेडकर यानी भीमराव अंबेडकर के द्वारा ये आपका फाउंडेड हुआ था। नेक्स्ट है, नेक्स्ट एक देखो ये जो क्वेश्चन देखने को मिला था कि जो बेकुरल होता है वो किसका मात्रक होता है। देखिए बेकुरल की अगर बात करें तो ये आपका रेडियो सक्रियता का मात्रक होता है, यानी रेडियो सक्रियता इसका राइट आंसर था। और इसकी जो खोज है वो हेनरी बेकुरल के द्वारा की गई थी, इसीलिए इसका जो मात्रक है वो हेनरी बेकुरल रखा गया था। और रेडियो सक्रियता के दौरान जो होता है अल्फा, बीटा और गामा यहाँ पर किरणें निकलती हैं। नेक्स्ट था कि पंजाब के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 किसने जीता हुआ था। तो अगर पंजाबी के लिए बात करें तो साहित्य अकादमी जो 2000 पुरुष मिला था पुरस्कार वो नेपाली थे, उनके नाटक साइनों के लिए पंजाब में सुखजीत को कहानी संग्रह में अयंत घोष के लिए मुख्य पुरस्कार से यहाँ पर सम्मानित किया गया था, जो कि पंजाब में सुखजीत थे और पंजाबी में आपकी बात इसमें की गई थी। तो ये क्वेश्चन जो है आपका यहाँ पर पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एक क्वेश्चन था, एक एग्जैक्ट इसका आंसर नहीं मिल पाया कि पंजाब का कौन सा फेस्टिवल होता है जिसमें कि नाग देवता की पूजा की जाती है। बाकी एक क्वेश्चन था आपका कि जो इंडियन एटॉमिक है यानी कि भारतीय परमाणु ऊर्जा है आपका, वो किस वर्ष आपका इस्टेब्लिश हुआ, स्थापना हुई। तो तीन अगस्त उन्नीस सौ चौवन यानी कि थर्ड ऑफ अगस्त नाइनटीन में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजतरंगिणी का इतिहास कहाँ वर्णित है? तो राजतरंगिणी की बात करें तो यह कश्मीर का इतिहास है जो कि महाभारत काल से आरंभ होता है और राजतरंगिणी का जो इतिहास है वो सप्तऋषि संवत के नाम से लिखा गया, जो कि कल्हड़ के द्वारा रचित एक संस्कृत का ग्रंथ है। कई बार पूछते हैं कि कल्हड़ का जो ग्रंथ है राजतरंगिणी उसमें किसके बारे में दिया गया है, तो ये आपका क्वेश्चन यहाँ पर पूछा था। फोकलैंड का देखिए क्वेश्चन आपको ऊपर ही बता चुके हैं जिससे रिलेटेड आपका आया हुआ था। बाकी कंप्यूटर में बूलियन एक्सप्रेस आपका पूछा गया था, एक्सप्रेशन क्या होता है, तो बूलियन अभिव्यक्तियाँ वे अभिव्यक्तियाँ आपकी होती हैं जो किसी स्थिति का मूल्यांकन करती हैं और परिणाम स्वरूप जो होता है बूलियन नामक यानी अर्थात सत्य या असत्य आपका होता है, ये नो फॉर्मेट में आपका मिलता है। बाकी आपका एक क्वेश्चन जो था यहाँ पर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से संबंधित अपक्रिया से आपका रिलेटेड क्वेश्चन एक पूछा गया था कि हाइड्रोजन था और उसके साथ में आपका ऑक्सीजन दिया हुआ था, तो इससे रिलेटेड कोई जो है अपक्रिया आपको पूछी गई थी आपके एग्जाम में जो कि देखने को मिली हुई थी। तो ये था ऑलमोस्ट देखिए आज का आपका 22 अगस्त में फर्स्ट शिफ्ट का आपका EPFO यहाँ पर फर्स्ट शिफ्ट का एग्जाम एस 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 ए का जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे आपको बताया गया है। बाकी आपने अगर लाइक शेयर और सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लें। बाकी टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो वहाँ से जा कर के जुड़ जाना है।